हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। स्वागत है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे जो मैं आप डिस्कस करने वाला हूं आज आपसे, और काफ़ी बच्चे इससे परेशान हैं। ठीक है, जितने भी बच्चे अगस्त एग्जाम दे रहे हैं ये उनके लिए वीडियो है। ध्यान से सुने मैं आपसे क्या कह रहा हूं और अच्छे से उसको इम्प्लीमेंट करें। काफ़ी बच्चे अभी अपने आप से बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं और उसके वजह से ऑब्वियसली उनका Confidence लूज होते जा रहा है। तो मेरा आपसे यही रिक्वेस्ट है, Realistic Expectation रखें। अगर आपने पढ़ाई लेट स्टार्ट की है तो पूरी नहीं होगी, सारे चैप्टर कवर नहीं होंगे, सारे चैप्टर के अंदर सारे टॉपिक्स कवर नहीं होंगे, सारे टफ टफ क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे, काफ़ी चीज़ें स्किप करनी पड़ेगी। तो इसके वजह से पैनिक करने की कोई फ़ायदा नहीं है। जितना आपका इनपुट होगा उतना ही आउटपुट होगा, ये बात आपको समझना है। कुछ चीज़ें आपके हाथ में अब नहीं है, लिमिटेड टाइम है, उसमें आपको अपना बेस्ट देना है। लिमिटेड टाइम है, उसमें आपको अपना बेस्ट देना है, बस यही आपको माइंडसेट रखना है। आउटपुट बेस्ट नहीं निकलेगा sir, output is always dependent on input. आप समझो बात को, अगर आपने लिमिटेड इनपुट ही दिया है तो लिमिटेड आउटपुट ही आएगा, you can not change that. और अननेसेसरी अगर आप उसके बारे में अपने आप पे डाउट करना चालू कर दोगे तो जितना आप कर सकते हो, जितना आप कर सकते हो इजीली आप पास हो सकते हो, वो भी नहीं हो पाओगे। तो काफी बच्चे जो चीजें हो सकती हैं उतनी भी नहीं कर रहे, जस्ट because जो चीज होनी चाहिए, जो आपने सपने देखे थे या जो अपने आप से आप एक्सपेक्टेशन रखते हो वो नहीं हो पा रहा है, इसलिए तो ऐसा मत करो, ये गलती है, ऐसा मत करो। जितना आपसे होता है बेस्ट पॉसिबल एफर्ट आपको अपना देना है। Yes, desired output might be आप जैसा चाहते हो वैसा ना हो, ऐसा हर, हर एक के साथ होता है, सिर्फ आपके साथ नहीं हो रहा है, मेरे साथ भी हो रहा है। मैंने भी CMA Revision ली, मेरे भी एक्सपेक्टेशन थे कि इतने व्यूज आए, इतने बच्चे देखे, नहीं आए, ठीक है, तो इसका मतलब मैं क्या रिवीजन लेना बंद कर दूं? ऐसा नहीं होता। आप अपना इनपुट अच्छा दो। मैं सेटिस्फाइड हूं कि मैंने पढ़ाया अच्छा, मैंने अच्छा कवरेज लिया, मैंने अपना पूरा टाइम दिया। अब जिन्होंने देखा उनका फायदा होगा, जिन्होंने नहीं देखा उनका फायदा नहीं होगा। तो ऐसा ही आपको चलना है, ऐसा ही आपको चलना है। आपके एफर्ट्स को लिमिट नहीं करना है, आपके एफर्ट्स मतलब आउटपुट पे डिपेंडेंट नहीं होने चाहिए। आप हमेशा मोटिवेटेड रहो कि मुझे अपना बेस्ट देना है, बाकी जो हुआ हो देखा जाएगा। जैसे काफी बच्चे, एक और टॉपिक है कि काफी बच्चों को रिकॉल नहीं हो रहा, काफी चीजों, काफी चीजें मेमोराइज नहीं हो पा रही, ये भी होगा। तो आपको ही समझना है। कुछ लोगों को दो बार में पढ़ के याद आ जाता है, कुछ लोगों को तीन बार पढ़ना पड़ता है, कुछ लोगों को चार बार पढ़ना पड़ता है। हर बच्चा अलग है। अगर आपके दोस्त को आपका एक फ्रेंड है, बहुत होशियार चंद है, एक ही बार पढ़ के उसको रिकॉल हो जाता है, तो आप उसको अपने आप से क्यों कंपेयर कर रहे हो? Why you are demotivating yourself just because is gifted? आप समझो बात को, अगर उसका एक बार में हो जाता है, जरूरी नहीं है कि आपका भी हो। सब लोग अलग-अलग हैं, किसी का एक बार में पढ़ के हो जाता है, किसी का दो में, किसी का तीन में, किसी के चार में। आपको अपने आप को समझना है, आपको अपने आप को समझना है कि भैया आपको कितना टाइम लगता है, आप इजी लर्नर हो, टफ लर्नर हो, आपको कितना टाइम लगता है, आपके बेसिक्स कितने स्ट्रांग है, सब आपको पता होता है। You don't need a friend to tell you how you are. समझ में आ रहा है? आप अपने आप को जानते हो, तो आप अपने हिसाब से चलो। आप समझो कि चलो वो होशियार है, उसका एक बार में हो जाता होगा, पर मेरा नहीं होगा, पर मैं दो बार पढ़ के हो कर दूंगा, तीन बार पढ़ने के लिए भी मैं रेडी हूं। आप हर चीज के लिए रेडी रहिए, डिमोटिवेट मत होइए किसी और को देख के, किसी और को अच्छा परफॉर्म करते हुए आप डिमोटिवेट नहीं होइए। सबकी जर्नी अलग है, आप बात समझो, सबकी जर्नी अलग है। भले आप एक अटेम्प्ट ज्यादा लोगे, दो अटेम्प्ट ज्यादा लोगे, इसका मतलब ये नहीं आप उससे पीछे हो या उससे आप बहुत ही कम हो। सबकी जर्नी अलग है, आप अपनी जर्नी पे ध्यान दें, अपने एफर्ट्स पे ध्यान दें। मेरा यही आपसे रिक्वेस्ट होगा, बिल्कुल भी दूसरों से कंपैरिजन न करें और बिल्कुल भी अपने आप से अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन न रखें कि यार एक बार रिवाइज करके मुझे सब रट्टू तोते की तरह सब मगअप हो जाए, याद हो जाए और मैं बोलना चालू कर लूं, या दो बार में हो जाए, तीन बार में हो जाए, जरूरी नहीं है। प्लीज ऐसा मत कीजिए, अपने आप को प्रेशराइज मत कीजिए कि यार मुझसे याद नहीं हो रहा, मुझे रिकॉल नहीं हो रहा, तो मैं क्या फायदा पढ़ के, क्या फायदा ये सब करके, ये सब मत सोचिए। आप अपना हंड्रेड परसेंट दे दीजिए। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूं पास्ट वीडियोस में कि आपको याद आ जाएगा, एग्जाम में याद आ जाता है भाई। अगर आपने तीन से चार बार रिवीजन कर ली है, अगर तीन से चार बार आपका रिवीजन हो गया है, आपको चीजें एक एक करके एग्जाम में याद आ जाती हैं। और अगर आपने पहले पास्ट अटेम्प्ट्स दिए हैं तो आपको ये एक्सपीरियंस भी होगा कि चीजें अपने आप वो एग्जाम प्रेशर में एक एक पॉइंट करके याद आ जाता है। आप इंसान हो, मशीन थोड़ी हो कि दो बार पढ़ोगे, पांच पॉइंट पढ़ोगे तो पांचों पॉइंट एक साथ बता दोगे। ऐसा मत, ऐसा नहीं होता। ऐसा वही कह रहा हूं, Realistic Expectations रखो अपने आप से। आठ पॉइंट है, आठ पॉइंट पढ़े जा रहे हैं तो सर आठ के आठ याद नहीं आएंगे, तीन या चार भी आ जाते हैं, बहुत अच्छी बात है। जब आप तीन चार लिखने बैठोगे तो आपको आगे के चार पांच पॉइंट और याद आ जाएंगे। तो ऐसा ही होता है, यही Realistic Expectation है जो मैं चाहता हूं हर बच्चा अपने आप से रखे। अनरियलिस्टिक चीजों पे ध्यान न दें, इग्नोर करें, जैसे आप हो वैसे आप चलें, ठीक है। बाकी लोगों से आप कंपैरिजन न करें, ठीक है। तो ये वीडियो में बस मैं ये कहना चाहता हूं भाई, कंपैरिजन नहीं करो, कंपैरिजन नहीं करो, ठीक है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि आप Realistic Expectation रखो। लेट स्टार्ट किया है पढ़ाई तो भाई पूरी नहीं होगी, कुछ चैप्टर स्किप करने पड़ सकते हैं, कुछ टॉपिक स्किप करने पड़ सकते हैं। Still you can pass, still you can pass. आपको मैं यही बताना चाहता हूं कि पूरे चैप्टर्स पढ़ के गए, अपना हंड्रेड परसेंट, मतलब जितना आप चाहते थे आप पढ़ के जाओ उतना ही पढ़ेंगे तो ही पास हो पाएंगे, ऐसा नहीं होता है।
काफी बच्चे, जैसे मैंने आपको पिछले भी एक एग्जाम टिप में बताया था कि आपकी पढ़ाई आपके टारगेट के हिसाब से होनी चाहिए। अगर आप किसी सब्जेक्ट में 40 मार्क ही लाना चाहते हो तो आप उसमें काफी मटेरियल स्किप कर सकते हो, तो आप क्यों टेंशन ले रहे हो? आप प्रिपरेशन 60 के हिसाब से कर रहे हो पर आपका टारगेट 40 है, तो ये कितना गलत है आप सोचो। आप अपने आप को हैरेस कर रहे हो। 20 मार्क्स एक्सेस की प्रिपरेशन कर ही क्यों रहे हो जो आपका टारगेट ही नहीं है। आप 40 ही आप लाना चाहते हो तो पढ़ाई भी 40 की ही करो, चलो 45 की करो, 50 की करो, पर भाई 60, 70, 80 लोग ऐसा पढ़ते हैं जैसे उनको ऑल इंडिया हाईएस्ट लेने। ऐसी ऐसी बातें करते हैं मेरे साथ डाउट सॉल्विंग में, मैं बता नहीं सकता आपको। लोग ऐसी ऐसी बातें करते हैं, मुझे लगता है शायद 90 प्लस का टारगेट रखा होगा। जब मैं पूछता हूं तो बोलते सर 50 लाने बस बहुत हो गया। तो भैया आप इतना अपने आप को प्रेशराइज क्यों कर रहे हो? आप ऐसे ऐसे टॉपिक्स क्यों पढ़ रहे हो जो 90 प्लस वालों के लिए होते हैं? कुछ चीजें आप स्किप कर सकते हो ना अगर आपको नहीं जम रही हैं तो। Still you can score 50, still you can achieve your targets. कितनी अच्छी बात है, क्यों आप प्रेशराइज कर रहे हो? जस्ट बिकॉज एग्जाम सामने है तो आपको कोई और मौका चाहिए रहेगा अपने आप को प्रेशराइज करने का। मैं बता रहा हूं, ह्यूमन माइंडसेट ऐसा ही होता है। एग्जाम सामने है, आपको बस रीजन चाहिए पैनिक करने का। कुछ भी चीजों का आप पैनिक कर सकते हो। कैलकुलेटर खराब हो गया ना, आप अटेम्प्ट स्किप करने के लिए रेडी हो जाओगे। इतना मतलब पैनिक होता है बच्चों का कि नहीं यार ये तो कैलकुलेटर नया है, मैं नहीं कर पाऊंगा, मेरे से नहीं होगा ये वो, फिर पता नहीं क्या क्या लोग प्रोकास्टिनेशन करते हैं। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूं, आपको बस रीजन चाहिए पैनिक करने का। तो अगर आप फालतू फालतू चीजों पे पैनिक कर रहे हो तो आप समझ जाओ कि आपका माइंड है, वो रियलिटी नहीं है, वो बस आपका माइंड है, वो हावी हो रहा है, वो आपको प्रेशराइज कर रहा है। रियलिटी वो नहीं है। रियलिटी में आपकी पढ़ाई हो रही है, रियलिटी में आप अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हो, और रियलिटी में अगर आप ऐसा ही करते रहे, पेपर अच्छे से आप देके आ गए तो आप पास हो जाओगे। ये सिर्फ माइंड आपको प्रेशराइज कर रहा है। तो आप ध्यान दीजिए कि आप क्या चीज का प्रेशर ले रहे हो। कोई अच्छी चीज है, कोई इंपॉर्टेंट चीज है, उसका प्रेशर ले रहे हो तो अच्छी बात है। कुछ टाइप के प्रेशर्स जरूरी होते हैं, अच्छे होते हैं, लेकिन फालतू चीजों का नहीं, फालतू चीजों से दूर रहो, ठीक है। तो ये वीडियो का बस यही सर इंटेंशन था। आई होप आपको इससे फायदा होगा। अगर आप इसको इंप्लीमेंट करोगे तो, सिर्फ सुन के एक कान से सुना दूसरे कान से निकाल लिया तो सर कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं होगा। इंप्लीमेंटेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आप कहीं लिख लो इस बात को कि आपको कोई ना कोई बात का टेंशन आएगा ही आएगा, कोई ना कोई पॉइंट पे आप स्ट्रेस करोगे ही करोगे, तो वो सब एबनॉर्मल चीजें हैं। आप बस अपना टारगेट क्या है, कितने मार्क्स का आपने टारगेट रखा है, उसके हिसाब से आप कवरेज रख रहे हो कि नहीं, उसके हिसाब से आप उतना राइटिंग प्रैक्टिस कर रहे हो कि नहीं, उसके हिसाब से उतना आप रिवाइज कर रहे हो कि नहीं, बस आप ये देखो, बस आप ये देखो, ठीक है। एज पर द टारगेट आप सही जा रहे हो कि नहीं वो आप देखो और उसके हिसाब से आप अपने माइंड को बैलेंस करो, ठीक है। Thank you so much for watching the video. ऐसे ही वीडियोस और आते रहेंगे सर। जो भी आपको प्रॉब्लम्स जा रहे हैं आप वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उस पर सेपरेट वीडियो बना सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो डेफिनेटली मैं आपको हेल्प करूंगा उसको टैकल करने में और एग्जाम्स को क्लियर करने में। Thank you so much for watching the video. Channel subscribe कर लेना अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.